जय माता दी। अगर आपको लगता है कि आपको बहुत ज्यादा थकान रहती है, आप हर टाइम बहुत लेजी लेजी फील करते हैं, आपको बहुत सुस्ती सी आती रहती है, आपको हर टाइम आलस आता रहता है, आपका मन ही नहीं करता है कि आप कहीं बाहर जाकर कोई काम करें। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप अगर कुछ नया करना भी चाहते हैं तो सोचकर बस मन में ही रह जाता है, तो इसका मतलब है कि आपकी जन्म कुंडली में सूर्य ग्रह खराब है। जब भी जन्म कुंडली में सूर्य ग्रह खराब होता है तो ये आपको कॉन्फिडेंस की कमी देता है, ये सिर्फ आपको लेजी बनाता है और साथ ही में अंदर ही अंदर अंदर ही अंदर आपके विचार ऐसे चलते हैं कि आपको बहुत ज्यादा ईगोस्टिक बना देता है। आपको लगता है अरे उसने क्या किया, मैं तो उससे ज्यादा कर सकता हूँ, बस करना नहीं चाहता इसलिए कर नहीं रहा हूँ। तो ये सोच अगर आपके मन में आ रही है ना, तो समझिए कि आपकी जन्म कुंडली का सूर्य खराब है, जो ना ही आपको ठीक से उगने दे रहा है, ना ही आपको अपने प्रकाश को फैलाने दे रहा है और ना ही वो आपको ठीक से बंद कर रहा है। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए? ऐसे में आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज, अपने बड़े बुजुर्गों के साथ रिश्ते हमेशा अच्छे बनाकर चलने चाहिए, क्योंकि जब भी जन्म कुंडली में सूर्य खराब होगा आप देखेंगे कि आपके पिता के साथ आपके रिश्ते अच्छे नहीं होंगे, आपके पिता के साथ आप, आपके विचार नहीं मिलेंगे। अगर आप मैरिड हैं तो आपके ससुर का सुख आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि इस जन्म कुंडली में सूर्य ग्रह कहता है अगर मैं खराब हूँ तो या तो पिता का सस-, सुख दूंगा या फिर ससुर का सुख दूंगा। तो कहीं ना कहीं दोनों में से किसी एक का सुख मिलेगा। और साथ ही में आप देखेंगे कि आ, क्योंकि आपको लेजी बना रहा है तो आपका काम करने का मन नहीं करेगा, आपको जॉब करियर में इंस्टेबिलिटी दिखने लगेगी, आपको ग्रोथ भी नहीं मिलती है ठीक से। तो ऐसे में सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि जो भी बुजुर्ग व्यक्ति है, जो भी मेल लोग हैं, आप कभी भी उनसे अपने रिश्ते मत खराब करिए। ये बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप कहीं ना कहीं अपनी जन्म कुंडली का सूर्य ग्रह खराब करते हैं। और धीरे-धीरे आप देखेंगे कि आपको हेयर फॉल का प्रॉब्लम भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। आप देखेंगे कि सुस्ती और आलस होने के साथ में आपको वेट गेन का प्रॉब्लम भी धीरे-धीरे बढ़ने लगता है, क्योंकि जब भी सूर्य ग्रह खराब होगा तो धीरे-धीरे वो आपके बृहस्पति ग्रह को भी खराब करेगा और बृहस्पति खराब होकर आपको वेट गेन का प्रॉब्लम देगा। तो दोनों ग्रहों को अगर अच्छा रखना है तो एक बहुत ही आसान सा उपाय है कि अपने बड़े बुजुर्गों की प्रॉपर रिस्पेक्ट करिए, अपने बड़े बुजुर्गों को कभी भी भला बुरा मत बोलिए, जो उम्र में आपसे बड़े हैं उनको प्रॉपर इज्जत दीजिए। साथ ही में सूर्य ग्रह को अच्छा करने के लिए आपको एक चीज बहुत जरूरी करनी होती है और वो है कि कोशिश करिए कि आप सुबह के समय जब सूर्य देव उगते हैं उस समय आप सूर्य को जल दें, क्योंकि आजकल ऐसा देखा गया है कि सूर्य को जल देने का जो समय है वो अपना ही लोगों ने बना लिया है। कोई 11 बजे जल दे रहा होता है, कोई बारह बजे जल दे रहा होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सूर्य को जल देना भी एक तपस्या के समान होता है? क्योंकि सूर्य को जल देना मतलब इट is like आप वेलकम कर रहे हैं सूर्य देव को कि आप आए हैं और हम आपके स्वागत में खड़े हैं। तो जब आप उगते हुए सूरज को जल देते हैं ना, आपकी जन्म कुंडली में मैं कहती हूँ नौ के नौ ग्रह खराब क्यों ना हो, लेकिन अगर आपने डेली रूटीन से उगते हुए सूरज को जल देना स्टार्ट कर दिया, आप यकीन मानिए कि अगर आपको जॉब में दिक्कत आ रही है, अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, तो वो आपसे कोई नहीं छीन सकता है। अगर आपको कहीं ना कहीं आपके बॉसेस के साथ रिश्ते अच्छे नहीं हैं, ट्रस्ट मी, सिर्फ एक ये रेमेडी करने से आप देखेंगे कि विद इन फ्यू डेज आपकी लाइफ में चेंज आना शुरू हो जाएगा। कहीं ना कहीं आपकी मान प्रतिष्ठा भी बढ़ने लगेगी और जो लोग आपकी बात सुनते ही नहीं थे, अब सुनना तो छोड़िए, वो आपकी बात मानना शुरू कर देंगे।